हाई दोस्तों क्या आपको एक चीज़ पता है कि लेमन और ओरेंज जो होता है उसका जो स्मिल होता है दोनों के स्मिल के लिए ही एक ही कमपाउंड रिस्पॉंसिबल होता है उस कमपाउंड का नाम क्या है आपको पता है उस कमपाउंड का नाम है लीमोनी अब अगर मैं आपस बोलो कि lemon और orange दोनों की smell एक जैसी होती है लेकिन जो compound उन में present है वो तो एक जैसे ही है तो आप बोलेंगे नहीं दोनों की smell अलग अलग होती है तो दर असल होता क्या है ये समझते हैं कि जो orange जो होता है उसके अंदर present होता है R-limonin और जो lemon होता है उसके अंदर present होता है S-limonin तो इसकी वज़े से दोनों का जो smell होता है वो different होता है और ये दोनों R और S क्या चीज़ होती है अब R और S actually ये है अगर मैं एक साइट R-limonin लो और दूसरे साइट S-limonin लो तो दोनों को अगर मैं एक दूसरे के उपर रखूँगा तो दोनों ही क्या होंगे सुपर इंपोज नहीं होंगे like this जैसे आपके दोनों हाथ है है ना I hope this concept is clear to you